हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV Haryana news.
नमस्कार, आप देख रहे हैं HallaBol कार्यक्रम और मैं हूं आपके साथ शुभेंदु सिंह। और आज HallaBol कार्यक्रम के जरिए हम आपको दिखाने जा रहे हैं और बताने जा रहे हैं प्रदेश की वो तस्वीरें, वो सच्चाई जो अक्सर जिसको लेकर के बड़े-बड़े दावे किए जाते हैं। ये कहा जाता है कि सड़कें बेहतर हैं और फर्राटे से उन सड़कों पर गाड़ियां चलती हैं, और यह भी दावा किया जाता है कि पिछली सरकारों के मुकाबले इस सरकार में बेहतर काम किया गया। लेकिन कितना बेहतर हुआ और कितने सड़कों का निर्माण हुआ, स्थिति क्या है, आज बात इसी पर। दरअसल पूरे प्रदेश भर के अंदर अलग-अलग जगहों पर जब ये कहा जाने लगा कि विकास बहुत तेजी के साथ किया जा रहा है या हो रहा है, तो ऐसे में असल सच्चाई जानने के लिए Haryana News की टीम भी पूरे प्रदेश के अलग-अलग इलाकों में पहुंची और वहां पर देखा, ये जाना कि आखिर कितना विकास हो सका है। और ऐसे में यहां पर जो तस्वीरें देखने को मिली, जो जानकारी मिली, उसके जरिए प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा जो किए गए दावे हैं उनकी पोल खुलती हुई नजर आई। दरअसल नूंह का मामलिका गांव अपनी बदहाली के आंसू बहा रहा है। ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं। यहां सड़क तो है लेकिन वो गड्ढों से भरी हुई है। स्थानीय लोगों का कहना है कि 1999 में यहां सड़क बनी, लेकिन आज तक उस सड़क की मरम्मत नहीं हुई। स्थानीय लोगों का यह भी कहना है कि टूटी सड़क के चलते यहां आए दिन सड़क हादसे होते रहते हैं। उधर गांव के sarpanch का आरोप है कि कई बार अधिकारियों के चक्कर काटने के बाद भी आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। लोक निर्माण विभाग भी सिर्फ आश्वासन ही दे रहा है और ऐसे में अब ये जो गांव के लोग हैं वो मुश्किल में आ चुके हैं। ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं। महिलाओं को बहुत ज्यादा दिक्कतें होती हैं, दूर दराज के इलाकों तक जाकर के जो उनका रोजमर्रा का काम है वो करना होता है, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती इस रास्ते से होकर के अपनी मंजिल तक पहुंचना होता है, क्योंकि सड़कों पर बड़े-बड़े गड्ढे बने हुए हैं और बारिश होने के बाद तो अब इन गड्ढों में पानी हो चुका है। अब यानी कि कहां पर पैर रखना है, कहां कदम रखें, ये बड़ा सोचनीय विषय है, बड़ा मुश्किल हो जाती है, क्योंकि कई बार ऐसे में आप लोग गिर जाते हैं, चोटिल हो जाते हैं, हादसे कई बार हो जाते हैं, क्योंकि यहां पर आम लोगों के चल, लिए चलना तो दूर की बात है। आप देख रहे हैं गाड़ियां और जो दोपहिया वाहन है वो अब हर एक कदम को फूंक फूंक कर रख रहे हैं, क्योंकि कहां पर कौन सा गड्ढा है इस पानी के अंदर ये कोई नहीं जानता, कितनी गहराई है इस गड्ढे की ये कोई नहीं जानता है। लेकिन ये सब जानते हैं कि इस रास्ते से होकर के यूं ही चलेंगे तो किसी ना किसी दिन हादसे का शिकार भी हो जाएंगे। लेकिन इसी को लेकर के लोगों में नाराजगी है। गड्ढों में तब्दील हो चुकी इस सड़क को लेकर के गुस्सा है, आक्रोश है और आज तक सड़क की मरम्मत जब नहीं हुई है तो ऐसे में लोगों का कहना है कि कहां है वो विकास के दावे करने वाले अधिकारी जो ये बताते हैं कि सड़कों का निर्माण करवा दिया गया है। स्थानीय लोगों में इसको लेकर के भारी रोष है। दफ्तरों के चक्कर काटने के बाद भी सुनवाई नहीं हुई। ऐसे में सवाल कई हैं। सवाल ये कि गांव की बदहाल सड़क के लिए आखिर जिम्मेदार किसको माना जाए? कई बार शिकायतों के बावजूद लोगों की, जनता की सुनवाई क्यों नहीं हो पा रही है? क्या सिर्फ आश्वासन ही समस्या का समाधान होता है? आपने आश्वासन दे दिया और आप ये मान करके बैठ गए कि समस्या का समाधान हो गया। क्या चुनावी मुद्दों के लिए अधर में ये काम लटकाए जाते हैं? क्या आपके इलाके में भी बदहाल सड़कों की ऐसी ही तस्वीरें हैं? यदि हैं तो आप हमारे इस मंच के साथ जुड़ करके अपनी बातों को साझा कर सकते हैं, बता सकते हैं आपकी समस्या क्या है, आपकी परेशानी क्या है। और आप टीवी स्क्रीन पर जो नंबर लगातार फ्लैश हो रहे हैं उनके जरिए आप सीधे हमारे इस मंच के साथ जुड़ करके आप अपनी बातों को बता सकेंगे। आप ये बता सकेंगे कि आपके इलाके में भी अगर सड़कों का हाल ऐसा है तो कौन से इलाके में आप हैं, किन इलाकों की सड़कों की दयनीय स्थिति है जो कि बीते कई सालों से ठीक नहीं हुई है या फिर वहां पर मरम्मत नहीं हुई है, या फिर आ, कई ऐसे इलाके हैं जहां पर सड़कों का निर्माण नहीं हुआ है जिसको लेकर के लोग परेशान हैं, तो वो भी आप हमारे इस कार्यक्रम के साथ जुड़ करके बता सकते हैं। और HallaBol कार्यक्रम के जरिए हम आज आपके सामने ये विषय लेकर के आए हैं। ये बुनियादी विषय है, बुनियादी जरूरत है और अगर सड़कों का निर्माण नहीं हो सकेगा तो आखिर कैसे वहां का विकास होगा। और इस बीच हमारे साथ कार्तिक कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है कार्तिक आपका कार्यक्रम में। बताइए क्या कहना चाहते हैं आज के विषय पर?
सर मैं फरीदाबाद में रहता हूँ और सर हमारे यहाँ पे जो है रोड पर काफ़ी गड्ढे दिखाई देते हैं।
जी। हम्म।
आज तक दस साल से कोई सुधार नहीं हुआ है यहाँ पे।
हम्म।
और रोज़ाना काफ़ी एक्सीडेंट होते हैं सर। मोटरसाइकिल जो है मोटरसाइकिल वाले उनके भी काफ़ी एक्सीडेंट होते हैं।
हम्म।
और अधिकारी भी इस पर कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं।
ठीक है।
और सर आपका चैनल जो मुहिम चला रहा है सर इसके थ्रू सर हमारे शायद कुछ काम हो सकता है यहाँ पर।
हम्म। हमारी भी यही आप, आप कोशिश है कार्तिक कि हम आपकी जो परेशानी है, आपने बताया फरीदाबाद में, तो फरीदाबाद की जो सड़कें खराब हैं उसको लेकर भी आप ये हम उम्मीद करते हैं कि प्रशासनिक अधिकारी इस पर विचार करेंगे और जल्द से जल्द इस पर कदम उठाएंगे। खैर बहुत शुक्रिया कार्तिक, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े। और ये फरीदाबाद से एक जानकारी फिलहाल सामने आई है, यानी कि फरीदाबाद की जो जनता है वो सबसे पहले बताना चाहती है कि हमारे इलाके के अंदर कहां पर सड़कों की जो खराब स्थिति है वो है। जैसे कि कार्तिक ने बताया, जो कि फरीदाबाद से कॉलर जुड़े हमारे साथ कार्यक्रम में, उन्होंने कहा कि फरीदाबाद की सड़कें ठीक नहीं है, कई जगहों पर गड्ढे बने हुए हैं, सड़कों पर अगर चलते हैं तो वहां पर लोगों को परेशानी होती है। तो ऐसे ही अगर हाल आपके इलाके में भी है तो आप भी हमारे इस कार्यक्रम के साथ जुड़ करके आप बता सकते हैं, अपनी आवाज को बुलंद कर सकते हैं। क्या आपके इलाके में भी ऐसी स्थिति बनी हुई है? आपने कई बार अगर शिकायत कर ली है, चाहे वो जनप्रतिनिधि हो, चाहे वो sarpanch हो, चाहे वो प्रशासनिक अधिकारी हो, आपने हर जगह से अगर आपने कोशिश कर लिया और आप हताश हैं, निराश हैं और आप ये चाहते हैं कि आपके इलाके में सड़कों का निर्माण हो, सरकार तक वो बात पहुंचे जो कि अधिकारी नहीं पहुंचा रहे हैं, और इसी इसीलिए हम जरिया बन रहे हैं आपका। आपके जो बातें हैं हम वो अधिकारियों तक, हम वो नेताओं तक, हम वो सरकार तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। और उसका एक सीधा सा माध्यम है कि आप टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं उनके जरिए संपर्क करें हमारे इस कार्यक्रम में और यहां से आप अपनी बातों को बताएं। आप ये बता सकते हैं कि कहां कहां पर किन किन इलाकों में परेशानियां आ रही हैं, क्या क्या परेशानियां हैं, क्या चुनौतियां हैं और किस रूप में आप जो स्थानीय लोग हैं यानी कि आप सभी लोग हैं वो काम कर रहे हैं और क्या क्या आपके सामने अभी तक जो कठिनाइयां हैं वो आ रही हैं। तो आश्वासन तो बार बार दिया जाता है, प्रशासनिक अधिकारी होते हैं वो ये कह करके चले जाते हैं। कई लोगों से जब हमने जानकारी जुटानी चाहिए कि आखिर इलाके में पानी क्यों भरा हुआ है सड़कों पर, आखिर क्यों यहाँ पर सड़कें नहीं बनाई जा रही हैं, तो उनका कहना है कि आश्वासन हमें दिया गया है। अधिकारी ये तो कहते हैं कि इन सड़कों को बनाया जाएगा, लेकिन ये नहीं बताते कि कब तक इन सड़कों को बनाया जाएगा। सालों बीत जाते हैं, उसके बाद फिर से पूछा जाता है आखिर ये सड़कें बनी क्यों नहीं। उसके बाद भी कहा जाता है कि ठीक है, फाइल पेंडिंग है लेकिन बन जाएगी। अब आश्वासन के भरोसे कब तक आम जनता रहे, ये इसको लेकर के बड़ा सवाल है। गुरुग्राम से अंकित हमारे साथ कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। अंकित, बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहते हैं?
जी सर, मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं गुरुग्राम में रहता हूँ। गुरुग्राम में आपने पिछले दिनों भी देखा होगा, इतनी बारिश हुई कि सड़कें, ऐसा लग रहा था कि सड़कें नहीं है, कोई नदी बह रही है।
हम्म।
और ये तो गुरुग्राम की जो मेन सड़कें हैं, आपने वो तस्वीरें देखी थी। मैं गुरुग्राम की जो कॉलोनी होती है वहाँ पे रहता हूँ और यहाँ पे ये है कि बारिश के टाइम पे या नॉर्मल भी नालियों का पानी बह रहा है। एक तरफ तो हम ये बात करते हैं कि हम बहुत बड़ी साइबर सिटी में रह रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म।
ये सिर्फ बाहरी तस्वीरें होती हैं, जो अंदरी जो अंदर कॉलोनी है या फिर छोटी छोटी गलियां हैं, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है। और यहाँ पे शिकायत भी करो तो कोई रिस्पॉन्स नहीं रहता। ये होता है कि हाँ हो जाएगा एक दिन में, दो दिन में, हफ्ते भर में। लेकिन मैं पिछले तीन साल से यहाँ पे रह रहा हूँ, हालात जैसे तैसे ही बने हुए हैं यहाँ।
हम्म। ठीक है, बहुत शुक्रिया इस आप हमारे साथ जुड़े अंकित, और आपने अपने इलाके की जानकारी यहाँ पर दी है, यानी कि Gurugram cyber city, Gurugram hitech city, जिसमें बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची इमारतें हैं, विकास के बहुत बड़े दावे और दुनिया भर के अलग अलग देशों के साथ जब तुलनात्मक अंतर किया जाता है, जब वहां पर तुलना की जाने लगती है, वहां पर देखा जाने लगता है कि जो गुरुग्राम है, ये जो शहर है, ये जो सिटी है, यहाँ विदेशों जैसी, विदेशों के तर्ज पर यहाँ पर पूरी डेवलपमेंट हो रही है। लेकिन जब बारिश होती है तो उसके बाद की जो स्थिति है, जो तस्वीरें हैं, वो अक्सर हम आपको दिखाते हैं कि क्या इस साइबर सिटी के हाल हैं। और ऐसे ही जो साइबर सिटी के अंदर रहने वाले लोग हैं वो भी तरसते हैं, यानी कि गांव की, दूर दराज के गांव की वो जो तस्वीर है जहां पर सड़कों पर गड्ढे बन जाते हैं, सड़कों पर पानी भर जाता है थोड़ी सी बारिश के बाद, कुछ ऐसी ही तस्वीर कमोवेश शहरी इलाकों के, उन शहरी इलाकों की हम बात कर रहे हैं, उन शहरों की बात कर रहे हैं जिनको हम आइडियल मानते हैं, जिनको हम एक विकास का मॉडल मानते हैं, तो वहां पर भी यदि यही परेशानियां हैं तो यानी कि जो बुनियादी ढांचा हमने तैयार किया है अपने शहर का, वो कहीं कच्चा रह गया है, वो कहीं कमजोर रह गया है और उसको मजबूत करने की सबसे पहले जरूरत है। और गुरुग्राम की सड़कों की अगर बात उठी है तो बीते रोज हमने देखा था बारिश हुई थी, गुरुग्राम की सड़कें पूरी तरीके से पानी में लबालब नजर आई। सड़कों पर भरे पानी के ऊपर लोगों ने बोट तक चलाई है। आप ये समझिए कि ये सांकेतिक रूप से क्या इशारा करता है। ये बता रहा है कि सिस्टम में कितना झोल है, सिस्टम कितना खराब है। और हर साल जब इसी रूप में हम ये देखते हैं कि बारिश होती है, बारिश के बाद सड़कों पर पानी भर जाता है और जल जमाव की इस समस्या से हर साल लोगों को दो चार होना पड़ता है। तो कहां है हम, कहां है हमारी वो ग्रोथ? अगर हमने जीरो से शुरू होकर के वापस से जीरो पर ही आना है तो हमने क्या तरक्की की है, हमने क्या विकास किया है, हमारे शहरों में कितना डेवलपमेंट हुआ है, ये अपने आप में सभी बातें धरी की धरी रह जाती हैं। लेकिन यहां हम एक बार फिर से सुदूर दूर गांव के एक इलाके की बात कर रहे हैं और ज्यादा दूर के गांव की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये वो गांव है जहां पर सड़कें नहीं हैं। सड़कें अगर थोड़ी बहुत बनी है तो वहां पर वो सड़कें अब कच्ची हो चुकी हैं, उन कच्ची सड़कों पर पानी भर चुका है। आयुषी इस बीच हमारे साथ कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है आयुषी आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहती हैं आप?
असल बात सबसे ज़्यादा दिक्कत बारिश में होती है। यहाँ पे बारिश में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, गड्ढे भर भर जाएंगे और फिर किसी को मालूम भी नहीं पड़ता कहाँ गड्ढा है और फिर पानी का फ्लो इतना तेज़ रहता है कि उससे लोगों की एक्सीडेंट हो जाती है। तो ये सरकार को ध्यान देना चाहिए। वोट दे लेते टाइम तो हर कोई आ जाता है, मानता है, लेकिन मेन टाइम पे कुछ नहीं दिखाई देता सरकार का काम।
हम्म ठीक है, बहुत शुक्रिया आयुषी, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ी। यानी कि दावे बहुत किए जाते हैं और खास करके चुनावी मौसम में ये वादे होते हैं, दावे होते हैं, लेकिन जैसे ही ये मौसम गुजरता है वैसे ही जो वादों की जो भरोसा जो किया जाता है उससे भी मुकर जाते हैं लोग, उससे भी कहीं ना कहीं जो बातें हैं वो बदल जाती हैं। ऐसा काम नहीं होता है जो कि चुनाव के वक्त किए जाते हैं। तो यानी कि ये एक बहुत बड़ी यहाँ पर परेशानी जो है आम लोगों के सामने होती है, क्योंकि चुनाव से पहले जो दावे होते हैं, वादे होते हैं, वो चुनाव के बाद एक बार फिर से वही शून्य होता है। और ऐसे में क्या चुनावी मुद्दों के लिए अधर में ये काम लटकाए जाते हैं? क्या आपके इलाके में भी सड़कें बदहाल हैं, टूटी हुई हैं और उन सड़कों पर क्या पानी भरा हुआ है जिससे आप लोगों को चलने में परेशानी आ रही है? और हम इसीलिए, क्योंकि हरियाणा के हर एक इलाके की हम हर एक परेशानी को दूर करने की हमारी ये कोशिश है और इसलिए जनहित से जुड़े हुए जितने भी विषय हैं वो हम हर रोज आपके सामने इस कार्यक्रम के जरिए लेकर के आते हैं, जिसमें आप बखूबी और बेबाकी के साथ अपनी बातों को रखते हैं। आप बताते हैं कि सरकार ने कितने काम किए और कितने अधिकारियों की लापरवाही की वजह से पूरे नहीं हो पाए हैं।
और इस बीच हमारे साथ प्रवीण अगले कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। प्रवीण, बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहते हैं।
सर नमस्कार। सर देखिए इसमें मेरी ये ये राय है क्योंकि देखिए सरकार जो जो बड़े बड़े वादे करती है कि हमने ये सब चीज़ें कर दी है, हम मतलब इंटरनेशनल बातों पे हर चीज़ पे अपना पक्ष रखती है, परंतु आप देखिए जो लोगों की मूलभूत सुविधाएं हैं उसके ऊपर सरकार कुछ भी नहीं, नहीं कर पाती है।
नमस्कार जी।
जो लोगों की, चाहे उसको आप शिक्षा देख लीजिए, स्वास्थ्य देख लीजिए, अभी आप सड़कों के हालात देख रहे होंगे कि किस तरह से है। तो सरकार जो लोगों की मूलभूत सुविधा उसके ऊपर ज्यादा ध्यान दे तो तभी देश प्रदेश का विकास होगा, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता।
हम्म, यानी कि सड़कों को सबसे पहले मजबूत बनाने की जरूरत है, सबसे पहले सड़कों को ही तैयार करना होगा ताकि आधारभूत ढांचा मजबूत हो सके। बहुत शुक्रिया प्रवीण, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े। और इसी रूप में आप भी हमारे इस मंच के साथ जुड़ करके अपनी बातों को साझा कर सकते हैं, लेकिन यहां रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। के बाद आप सभी का स्वागत है HallaBol कार्यक्रम में और जरा जल्दी से आगे बढ़ाते हैं इस कार्यक्रम को। और लगातार आप सभी की तरफ से जो हमें कॉल्स की जा रही हैं, हमें जो आपके इलाकों के बारे में जानकारी दी जा रही है, उसको लेकर के जरा जल्दी से आगे बढ़ते हैं और बताते हैं आपको कि पूरे प्रदेश भर की आज क्या स्थिति बनी हुई है और लगातार आप सभी की तरफ से क्या हमें सुझाव दिए जा रहे हैं, क्या बताया जा रहा है इस विषय को लेकर के आपका मानना क्या है। प्रदेश के अलग अलग इलाकों में जब शहरों की व्यवस्था को ठीक करने की बात की जाती है, अलग अलग चुनावी मैनिफेस्टो के अंदर यह कहा जाता है कि सड़कों का निर्माण किया जाएगा, रिपेयरिंग की जाएगी अगर कहीं टूट फूट है तो, लेकिन सड़कों की मरम्मत कितनी हुई है या फिर सिस्टम में मरम्मत सबसे पहले होनी चाहिए, यानी कि सबसे पहले सिस्टम के अंदर की जो खामियां हैं उसको दूर करने की जरूरत है, क्योंकि स्थानीय लोगों का कहना है कि कई बार शिकायत की जा चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी आज तक इन सड़कों की बदहाल स्थिति को ठीक नहीं किया जा सका। सड़क में गड्ढे बने हुए हैं और गड्ढों में तब्दील गांव की ये सड़कें लोगों के लिए परेशानी बनी हुई हैं। और इसी को लेकर के आप हमारे आज इस कार्यक्रम के साथ जुड़ करके बता सकते हैं कि आज आपके इलाके के अंदर की क्या स्थिति बनी हुई है। स्थानीय लोगों में जो भारी रोष बना हुआ है, नाराजगी जो लगातार स्थानीय लोगों की इस पूरे मामले को लेकर के है, दफ्तरों के चक्कर काट चुके हैं लोग, ये बार बार मांग कर चुके हैं कि जो खराब सड़कें हैं उनको बनाया जाए, लेकिन आखिर कितना वो काम पूरा हो पाता है, आम जनता की कितनी सुनवाई होती है, ये सालों साल तक इसी रूप में काम पेंडिंग रहते हैं और उसके बाद तक भी कोई सुध नहीं लेता है। क्या चुनावी मुद्दों के लिए ये काम अधर में लटकाए जाते हैं? ये एक बड़ा सवाल। क्या आपके इलाके में भी बदहाल सड़कों की यही तस्वीरें हैं? तो भी आप हमें बता सकते हैं। गुरुग्राम और फरीदाबाद से आप कई कॉलर ब्रेक पर जाने से पहले हमें अपने इलाकों की तस्वीर के बारे में बता चुके थे, जो ये दिखाना चाह रहे थे, अपनी परेशानी को बताना चाह रहे थे कि उनके इलाके में आज भी सड़कें ठीक नहीं हैं। वहीं कई जगहों पर जलभराव के बाद की जो स्थिति है वो और भी ज्यादा मुश्किल भरी हो जाती है, क्योंकि वहां पर सड़कों पर चलना कठिन होता है, वहाँ से गुजरने में उनको बहुत ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ती है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि कहीं पर भी अगर एक गलत कदम और आप जो है उस गड्ढे में गिर सकते हैं, आप चोटिल हो सकते हैं, आपकी जान पर बना सकती है। तो ऐसे में आपकी जान को सुरक्षित रखने के लिए, आपको बचाने के लिए ही हम लगातार ऐसी मुहिम छेड़ते रहते हैं, जिसके ज़रिए हम आपकी परेशानी को दूर करने के लिए प्रशासनिक अधिकारियों तक वो बात पहुँचाने के काम करते हैं, सरकार तक वो बात पहुँचाने का काम करते हैं और उसी को लेकर के आज का हमारा ये कार्यक्रम भी इसी दिशा में एक उठता हुआ कदम है। और आप सभी के द्वारा जो अभी तक कार्यक्रम में कॉल किया गया है उससे ये नजर आता है कि फरीदाबाद और गुरुग्राम में जो सड़कों की स्थिति है वो ठीक नहीं है, लेकिन प्रदेश के बाकी हिस्सों के बारे में भी आप जल्दी से जल्दी हमें बता सकते हैं। आप बता सकते हैं कि आप हरियाणा के अंदर कौन कौन से और इलाके ऐसे हैं जहां पर सड़कें अभी तक भी नहीं बनी हैं, जहां पर बारिश के बाद सड़कों की स्थिति खराब है, या फिर आप ये बताना चाहते हैं कि सड़कें जो खराब बनी आप, आप, अभी तक बनी नहीं है, सड़कें खराब हो चुकी हैं, सालों साल उसको बीत चुके हैं, क्योंकि एक टाइम लिमिट होती है, एक समय सीमा होती है जब उस सड़क की लाइफ होती है, उसके बाद वो सड़क जो है जर्जर होती चली जाती है और उसकी हालत जो है खराब बन जाती है। दलबीर इस बीच हमारे साथ कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है दलबीर आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहते हैं। दलबीर मुझे सुन पा रहे हैं आप?
हाँ जी।
बहुत स्वागत है सर आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहते हैं।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो आप सड़क पर ये दिखा रहे हैं, इससे बुरा हाल हमारी सड़क का जो ईसापुर खेड़ी से सिवाना माल तक है।
हम्म जी, तो शिकायत की है इस बारे में? दलबीर मुझे सुन पा रहे हैं आप?
हाँ जी, हाँ जी।
दलबीर बताइए क्या क्या परेशानी है और आप, आपने प्रशासनिक अधिकारियों को बताया क्या?
यही जो गड्ढे जो, हाँ, जो ये गड्ढे दिखा रहे हैं ना आप सड़क पर।
हम्म जी।
हाँ जी, सुन पा रहा हूँ आपको इस बात।
लगता है कुछ तकनीकी खामी है और हम कृपया अपने दर्शकों से ये दरख्वास्त करना चाहते हैं कि जब भी आप कार्यक्रम में कॉल करें तो टीवी सेट का वॉल्यूम थोड़ा सा कम कर लीजिए ताकि आपकी आवाज़ जो है वो हम तक पहुंच सके, न सिर्फ हम तक बल्कि पूरे प्रदेश और देश की जनता तक आपकी बातें जो हैं जो आप बताना चाहते हैं वो आप बता सकते हैं। लेकिन जितना आपने बताया और हम समझ पाए हैं कि आप ये कहना चाहते हैं कि जो सड़कें हम जिन सड़कों की तस्वीरें दिखा रहे हैं उससे भी ज्यादा बुरा हाल आपके इलाके की सड़कों का है। तो न जाने ऐसे और भी बहुत सारे इलाके हैं और इसीलिए हम इस कार्यक्रम के दौरान ये कहते रहे हैं कि आप भी जल्दी से जल्दी बताइए कि प्रदेश के कौन कौन से इलाके हैं जहां पर आज की जो तस्वीर है वो खराब है। सलीम इस बीच हमारे साथ कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। सलीम, बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहते हैं।
नहीं देखो, आप जिस तरीके से हमारे मेवात में कहते हैं कि सरकार ने बहुत काम किए, सड़क बना दी, पानी कर दिया। अगर आप मेवात आके देखेंगे, आप पीने का पानी नहीं है, सड़कों का हाल तो आप खुद ही आपके जो है चैनल दिखा रहा है कि किस तरीके से विजुअल है और यानी कि परेशान है कि मतलब मेवात की ज्यादातर सड़कें और खास तौर पे जो गांव की सड़कें हैं जिनको लिंक रोड बोलते हैं वो बिल्कुल ही डेजर्ट है। उनकी तरफ ना अधिकारी ध्यान दे रही है, ना सरकार ध्यान दे रही है, ना अफसर कोई ध्यान दे रहा है। इसको बीस साल पहले जो है हम गांव के लोगों ने इनको बनवाया था और जब उन्नीस सौ निन्यानवे में हमने जो है इसका प्रदर्शन किया था, गांव में वोट देने का बहिष्कार किया था, तब जाके नहीं इसका जो है निर्माण हुआ था।
हम्म।
अब बीस साल हो गए, एक बार इसकी रिपेयरिंग हुई है, कोई दूसरा काम नहीं हुआ। अब हालात देख रहे हैं तो बहुत बुरा हाल है। हम तो सरकार से मांग करते हैं इसका तुरंत जो है इस पे।
जल्द से जल्द इस सड़क को बनाया जाए, लोगों के सामने जो परेशानियां हैं उनको कम किया जाए। बहुत शुक्रिया सलीम, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े। इस बीच हमारे साथ एक और कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। सत्यदेव, बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। बताइए क्या क्या कहना चाहते हैं आप?
हाँ जी, हमारी जो सड़क है ये मजार माधुमास पल्ले वाला करतारपुर और ये बरेड़ी नचरौन रादौर जसाना वाली बिल्कुल खड्ड पड़ी खड्डे और कई साल है ये
जी। हम्म। हम्म।
कोई सुनवाई नहीं।
कोई सुनवाई नहीं है।
अखबारों में भी कई बार लोग कटवा लें इसकी, बस आज भी आ रही थी, कल भी आ रही थी बल्कि अखबार में।
हम्म। हम्म।
हम यूं कहा वन विभाग में कहा जी चौड़ी होगी छह फुट पांच फुट और वन विभाग वाले नहीं मंजूरी दे रहे।
हम्म।
भाई वन विभाग कोई इंग्लैंड का है, वो कोई अमेरिका का वन विभाग, वो भी हरियाणा की का है।
हम्म।
यूं कहा ना पेड़े काटने, अब कई साल हो गए इस प्रोसेस को।
चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया सत्यदेव जी, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े और आपने बताया कि आप क्या स्थिति है और सड़क की मंजूरी आप बनाने को लेकर के अभी तक नहीं मिल पा रही है। इसको लेकर के वन विभाग की तरफ से आ, कुछ दिक्कतें आ रही हैं, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि प्रशासनिक अधिकारी, क्योंकि ये आप एक मंच पर आकर के, एक प्लेटफॉर्म पर आकर के जब अधिकारी बैठेंगे अलग अलग विभागों के, तो शायद उस परेशानी का हल निकल सकेगा। फिलहाल के लिए बस उतना ही। नमस्कार।